देश की लीडिंग मीडिया कंपनी जी ने डिजिटल फील्ड को विस्तार देते हुए बेंगलूरू जी टेक्नोलोजी एन इनोवेशन सेंटर की शुरबात की है बेंगलूरू में सेंटर का उद्खाट करनाटक के मुख्यमंत्री वस अब राजपोंबई ने किया करनाटक की राजपाल थावचंद गैलो दी जी टेक्नोलोजी एन इनोवेशन सेंटर पहुंचे उन्होंने जी एंटर्टेन में के डिजिटल बिसनेस और प्लाटफॉर्म्स के प्रेजिडेंट अमित गोयंका ने इस सेंटर के बारे में विस्तार से जानकारी दी असी हजार स्क्वाइर फीट में फेला जी टेक्नोलोजी एन इनोवेशन सेंटर जी के टेक, डेटा और टालेंट का एपी सेंटर होगा ये सेंटर जी के लिए AR, VR और NFT के इस्तेमाल से मेटरवर्स की दुनिया यानि आभासी दुनिया बनाएगा जी का ये टेक्नोलोजी और इनोवेशन सेंटर रोजगार के कई अफसर भी खोलेगा जी टेक्नोलोजी एन इनोवेशन सेंटर से डेजाइन, टेक्नोलोजी, डेटा और साइबर सेक्योर्टी फीड के कई विशेशक जुड़े हैं जो भविश्य की तक्नीक और उनकी चुनोतियों पर काम करेंगे। इस सेंटर के उद्खाटन के मौके पर मुख्यमंत्री बसरवराज बोंबई ने कहा कि Zी शुरू से ही एंटरटेन्मेंट सेक्टर में कुछ नया करने के लिए जाना जाता है। यही कारण है कि देश में सबसे जादा देखा जाने वाला नेटवर्क Zी है। इस मौके पर Zी एंटरटेन्मेंट के डिजिटल बिसनेस एंड प्लाटफॉर्म्स के प्रेजिएंट अमिद गोहिंका ने कहा कि यह सेंटर टेक्नोलोजी और इनोवेशन से दर्शकों को बहतरीन एक्स्पीरियंस देने में मदद करेगा। Zी over the last three decades has of course been a pioneer in entertainment, news and all genres of entertainment and content. And this center would be probably the next decade of growth for zeep where we would like to using technology and innovation bring the best experiences to our consumers across screens. Of course I am glad that we are doing this in the IT capital of our nation by you. I am glad that we are getting out of the time and you can jump to this online messenger. To be continued... झाल, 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 झाल.